नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विश्णू और आप देख रहे हैं दा विनर एजुकिशन दोस्तों आज हम लोग रासाइन विज्ञान से समंदित कुछ इंपोर्टेंट इमसी क्यूज को साल्ब करने वाले हैं तो दोस्तों चलिए सुरू करते हैं हमारा पहरा कुशिर है सोडियम को जल में डालने पर सोडियम को जल में डालने पर निकलती है हाट्रोजन गैस हाट्रोजन गैस निकलती है चले देखने नेक्स कुश्चिन है बेडिले आइट जो है किसका आइस का है बेडिले आइट किसका आइस का है ऐलूमिनियम का आइस का है लोहे का आइस का ह तो जो बैडिले ऐड है वह है जरकूनियों का तो इस कुस्चिन का आप से number फोर्ष रही होगा बैडिले ओड जरकूनियों का इसकल है तो दोस्तों जो प्याज और लाहिशन में गंद होती है वह होती है ओटाइसियम के कारण प्याज और लाहिशन के गंद का कारण ओटाइसियम है इसे हमें केस से डिनोट करते हैं तो next question देखते हैं next question है नेस्ट question है मारा रेफ्रेज़डर में जल को ठंधा करने के लिए उसमें कांशिक gas प्रियुक्त की आती है तो रेफ्रेज़डर में कौन सी gas योज़़़़़ाती है chlorine योज़़़रें योज़़़ाती है प्रियोग शाला में निम्न में से जो कार्बनिक पदार था है उनको कौन से को पहले तयार किया गया था प्रियोग शाला में तो वो है यूरिया सुगर एसिटलीन मेधेम तो दोस्तों जो यूरिया है इसको सर प्रियोग शाला में तयार किया गया था तो यह पहला कार्बनिक प्रियोक शाला में तयार किया गया था देखते हैं next question next question है हमारा पीतल में क्या-क्या होता है मिला ताबा और जस्ता मिला होता है ताबा और लोहा मिला होता है सोना और पारा मिला होता है अत्वाफे सोना और ताबा मिला होता है तो दोस्तों यह simple question है पीतल में ताबा और जस्ता मिला होता है ताबा और जस्ता मिला के पीतल बनते हैं तो इस question का option number fastest है होगा देखते हैं next question next question है हमारा photographic में कौन सा पतार का परियुक्त होता है पहला option है silver bromide दूसरा है sodium chloride तीसरा है sodium hydroxide च्राउथा अप्सन है Ammonium Nitrate तो दोस्तों जो फोटोग्राफी में यूज होता है पदार्थ वह होता है हमारा Silver Bromide Agbr Silver Bromide जो है हमारा यूज होता है फोटोग्राफी के लिये देखते हैं next question, next question है हमारा किस पदार्थ के लगने से रट का बहना रुक जाता है वह कौन सा पता था है जिसे लगाने पर बहता हुआ रख्ट रुक जाता है Ammonium Cloride, Sodium Cloride, Sodium Heart Oxide अथो वाफिर फेरिक Cloride होता है तो जो फेरिक Cloride है उसको यदि हम लगा देते हैं तो रख्ट का बहना रुक जाता है इस question का अपसे नमबर 4 सही होगा देखते हैं next question, next question है carbon की परमाणू बंदुता कितनी होती है carbon की जो संयूजिन छहमता होती है वहाँ कितनी है एक है, दो है, आठ है, तो फिर चार है तो दोस्तों जो carbon का परमाणू होता है, जो carbon होता है उसकी बंदुता चार होती है तो इस question का अपसे नमबर 4 सही होगा देखते हैं next question, next question है हमारा चांदी का अजस्क क्या है बाकसाइड, क्यूपराइड, अर्जेंटाइड, अथो फिर हेमेटाइड तो दोस्तों चांदी का सेंबल होता है, जो लिखा जाता है उस लिखा जाता है, एजी से तो एजी का मतलब हो गया, अर्जेंटाइड तो इस question का अपसे नमबर 3 सही होगा देखते हैं next question, next question है हमारा जर्मन सिल्वर, किसका मिस्रन होता है तांबा जस्ता निकल का, तांबा जस्ता लोहे का तांबा सिल्वर निकल का, तांबा अलुमिनियों निकल का तो दोस्तों जो जर्मन सिल्वर होता है कहले के लिए तो जर्मन सिल्वर है, लकिन इसमें चांदी होती नहीं है या मिस्रन होता है तांबा जस्ता और निकल का तांबा और जस्ता निकल मिलके बनाते हैं जर्मन सिल्वर तो इस question का अपसे नमबर 1 सही होगा देखते हैं next question next question है हमारा motor वाहनों से निकलने वाले धुये में कौन सी विशाइली gas होती है धुये में कौन सी विशाइली gas होती है जो वाहनों से निकलता है carbon dioxide होती है carbon monoxide होती है chlorine gas होती है या फिर nitrogen gas होती है तो दोस्तों जो motor निकलता है धुआ उसमें कार्बन मोनो आक्साइड नामक विशायली गैस होती है जो कार्बन मोनो आक्साइड गैस होती है यह मानो के रक्त हीमोगलोबिन में जो है बहुत तेजी से गुलने वाली गैस होती है यह बहुत हानिकारक गैस मालियाती है विशायली गैस मालियाती ह CO से denote करते हैं Carbon Mono Oxide Next question दिखते हैं Next question है कांच किसमें विले है ऐसा कौन सा पता है जिसमें कांच घुल जा रहा है असानी से अमल राज में, नाइट्रिक अमल में सल्फियूरिक अमल में अथ वाफिर हाइड्रोजन फ्लोराइड में तो दोस्तों जो कांच है वाफिर हाइड्रोजन फ्लोराइड में आसानी से घुल जाता है यह एफिर हाइड्रोजन फ्लोराइड में आसानी से घुल जाता है देखते हैं Next question वाफिर है वाफिर है किसमें विले है तो दोस्तों जो वाफिर है वह विले होती है carbon tetra chloride में carbon tetra chloride तो इस question का आपस number second सही होगा वह विले होती है carbon tetra chloride में CCL4 दिखते हैं next question next question है नगास में बिजली चमकने के दोरान जो gas सबसे अधिक मात्रा में बनती है वह काउनसी है carbon dioxide है क्लोरीन गयस है, नाइट्रोजन है, सलफर डायकसाइड है दोस्तों जो बिजली चमकती है, तो उस देवरान जो है नाइट्रोजन वा हाड्रोजन जो है, सरवाधिक मातरा में बनती है तो इस कुशन का आपसन नमबर थार्ड सही होगा नाइट्रोजन वा हाड्रोजन, आकास में बिजली चमकने के दोड़ान सरवाधिक मातरा में बनती है इसकी अधिक्ता हो जाती है देखते हैं नेक्स्ट कुशन, नेक्स्ट कुशन है हमारा आस्थाई कठोरता चल में घूले होते है मतलब कि आस्थाई कठोड़ता जो होती है वह किन पदासों के कारण होती है बेरियम सलफेट के दोरा मैगनीशियम कैलसियम के बाइकार्बोनेटों के दोरा मैगनीशियम सलफेट के दोरा अथो फिर सोडियम क्लोराइट के दोरा तो जो आस्थाई कठोड़ता होती है जलकी आस्थाई कठोड़ता वह होती है मैगनीशियम और कैल्सियम के बाइक कार्बोनिटियों के द्वारा मैगनीशियम और कैल्सियम के द्वारा आस्थाई कठोड़ता होती है जलकी दिखते हैं नेक्ट कुस्चिन नेक्ट कुस्चेन है हमारा वासिंग सोटा का जलिय विलियन कैसा होता है जो हमारा वासिंग सोटा है उसका जलिय विलियन कैसा होता है अमलिय होता है छारिय होता है उदासीन होता है धवाइन में से कोई नहीं तो दोस्तो जो वासिंग सोडा है दोलने वाला उसका जलिए विलिया छारिय होता है तो इस question का अपस नमबर second सही होगा छारिय होता है वासिंग सोडा का जो सूत्र होता है next question की बात करते हैं समुद्री जल में सरवाधिक मातरा में कौन सा जो है salt पाया जाता है तो समुद्री जल में सरवाधिक मातरा में पाया जाता है वो क्या है magnesium sulfate है calcium chloride है sodium sulfate है तो आपर sodium chloride है तो जैसा कि हम लोग जानते हैं जो हमारा नमक बनता है इसको हम बोलते है sodium chloride यह सरवाधिक मातरा में पाया जाता है समुद्री जल में तो जो समध्री जल में सरवाधिक मातरा में पाया जाता है, वहां है sodium chloride, इसका सामएने super होता है, यने gamers. यने CL जो है, सरवाधिक मातरा में पाया जाता है समध्री जल से, देखते हैं next question, next question हमाई pencill में प्रिक्तो काला सीसा क्या होता है, बस तो जो काली नोख होती है प्रिक्त होता है हीरा होता है कार्बन होता है लोहा होता है तो पेंसिल में प्रियुक्त होने वाला जो काला पतारत होता है वह होता है ग्रेफाइड यहां होता है कार्बन का अपर रूप कार्बन का अपर रूप है ग्रेफाइड और हीरा जो है क वह हमारा जो पेंसिल में लगा होता है वह होता है ग्रेफाइट ग्रेफाइट जो है वह विद्धुत का सुचाला को मालना जाता है देखते हैं नेक्स्ट कुस्चन हमारा मोहर लवन जो है वह क्या होता है कौन सा किस टैप का लवन होता है एक दूर के लवन होता है एक सर कापस नमबर फ़र्स्ट रसाई होगा देखते हैं वो जो दिक लावण है वहाँ मोहर लावण दिक लावण होता है इस कुछिन कापस नमबर फ़र्स्ट रसाई होगा तो थैंक्स वाचिंग मिलते हैं नेक्ट वीडियो में